नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग इस चैप्टर में फ्रेंट्स हम लोग मार्केट्स के बारे में समझने कुशिश करेंगे देखें यहाँ पे यह जो आपके सोशल और पॉलिटिकल लाइफ की जो किताब है इसका जो चैप्टर नमबर 7 है यह बताएगा कि कैसे हम लोग में उस दुकानदार का कितना पैसा खतम हो रहा है क्या उस पैसे की वज़े से उस इनिशल इंवेस्मेंट की वज़े से किसी एक चीज़ के फाइनल दाम पर कितना फरक आता है तो यह सारी चीज़े हम लोग यहाँ पर कनेट करके देखेंगे बहुत इंपोर्टन चैप्ट कि आप वीडियो को लाइक कर दें और फिर फटाक से आगे बढ़ते हैं हम लोग लाइक कर देंगे तो यह जो मेरा वीडियो है इसको यूट्यूब अपने अल्गोरिफ्म को ज्यादा प्रमोट करेंगा और साथ साथ इन NCRT की किताबों को आप NCRT की साइट से डाउनलोड कर सकते हैं लेकी नीचे दिया हुआ है डाउनलोड करके पढ़िए बहुत ही अच्छी किताबे हैं अब देखें सामने स्क्रीर बहुत सारी चीज़े दिखा रखें अलग अलग जैसे कि एक टेस्टर है यह ऐसे पेज़कर भी यह यूज हो सकता है फिर यहां पर आपको है आठा या चावल का तो इस तरीकी चीज़ें हम लोग नॉर्मली खरीदते हैं तो बहुत सारी चीज़ें घर में खतम हो जाती है इनको जब हम बाहर खरीदने जाते हैं तो बहुत अलग अलग प्रकार के मार्केट से खरीदते हैं इनको हम अपने घर के पास की दुगानों से भी खरीद सकते हैं हो सकता है हमारे घर के पास से पर कोई रैडि वारा अपने सर पे एक बक्षा लेकर जा रहा ओ जिसमें इस तब चीज़ें हो वहां से खरीद सकते हैं एक किसी बड़े शौपिंगं कांप्लेक्स से जा wife बड़े शेयरों में जादा मिलते हैं, तो छोटे शेयरों में weekly market होते हैं, वहाँ पर जाके आप चीजों खरी सकते हैं, अब हमको समझना यह है कि भाई, चीजों को खरीदने वालों का nature, चीजों को बेचने वाले का nature, कैसे यह चीजे पहुंची उन markets में, जहां पर लोग जा होती हैं, यह ladies हैं, यह अपने पोटले में समान पैक करके लाएंगे, यहाँ पर कुछ लोग नारियल बेच रहे हैं, कुछ लोग अंगूर बेच रहे हैं, तो यह continuously on the move होते हैं, कभी-कभी यह इसी एक जगा पर permanently बैठेंगे, कभी-कभी कर week में आ रहा तो एक बार बैठे बैठेंगे, और यह पूरा अपना पोटला उठागे, किसी और जगा जाके, वहाँ पर भी चीजों को बेच सकते हैं, फिर यहाँ पर आपको किताबों की दुकान नजर आ रही है, यह किताबों की दुकान आपको railway station के बगल में, और किसी busy market में बहुत सारी ऐसी किताबों क दुकाने हमें दिख जाती है, नीचे आते हैं, यह कपडों की दुकान नजर आ रही है, तो इस तरीके कि बहुत सारी इन दुकाने हम लोग को यहाँ पे, यहाँ पे देखे एक superstore, big market, big basket या फिर, कहते हैं ना कि जो, आपको big market types के होते हैं, जो बड़े-बड़े, जहाँ बल्क में shopping को दिख बजा आता है, कुछ उस तरीके का दिख रहा है आपको, यहाँ पर यह परसन दूद और dairy products को बेच रहा है, यहाँ पर handicrafts भी कर रहे हैं, तो इस तरीके कि बहुत सारी अलग-अलग दुकाने आपको market में देखे हैं, अब weekly market हर जगा पे लगते हैं, चा कि यह weekly market आपके permanent नहीं होते हैं, इसलिएंग वो weekly कहा जाता है, तो कोई यह कैसी जगा identify कर ली जाएगी, उस जगा पे week के किसी एक दिन traders आसपास से बहुत साला समान बल्क लेके आएंगे, वो वहाँ पे अपनी दुकान लगाएंगे, और फिर वहाँ पे दुकान में daily products की चीज़ें, दूद, दही, vegetables, काम की चीज़ें, किराने की चीज़ें, हर चीज मिलती है, इन weekly markets में, और weekly markets में जो चीज़ें होती हैं थोड़े सस्ते rate में मिलती हैं, अब सवाल आदा है weekly markets में चीज़ें सस्ते rate में क्यों मिलती हैं, सस्ते rate में इसलिए मिलती होगी, फ् पंच दुकान वालेJe quarter एक पर एक Ultra करके आएंगे है तो उसा जगह पर नहीं करके नहीं लगा ने लगानी योंनको काना है उनको सेलरी प्रिए नहीं करती है यानि उस प्रीनु चीज़ students कों और करने में जो करनी उसके दाम जूर रहा है जा घॉपने टناने या तो इन में शोपने मान का जोपनी खेंटर हो चाहं कंड टाना मुर्जा करेंटिर में गलंजाने के बाइव थो लोगती इस्पेंटिशन में सब्सक्राइब जो वहाँ पे monopoly के साथ cheese महंगी बेचे, वो reasonable rate पे बेचेगा चीजों को, क्यों? क्योंकि competition है, माल लीजे एक vegetable वाला tomato 40 रुपे किलो बेच रहा है, और वो 40 रुपे किलो अगर जादा है, तो कोई भी buyer, अगले सब्जी वाले के पास जाके, कि वहाँ पे 30 या 35 रुपे में tomato खरी सकता है, तो यहाँ पे जो लोग बेच रहे हैं, वो rates को थोड़ा competitive रखते हो, तो आप rate को चार्ज ज़दा high नहीं कर सकते हो, चुकि bargaining opportunities बहुत साधा होती है, ओके, तो यह सब चीज हैं, और चुकि यह weekly markets हफते में एक बार बनते हैं, वहाँ पे इतने अलग अलग तरीके के लोग आते हैं, कि आपके सारी requirements वहाँ पूरी हुझाती हैं, जाए groceries हो, vegetable cloth, बरतन लेने हो, कुछ भी लेना हो, आपको सब कुछ मिल जाएगा यहाँ पे, और चब weekly markets रखते हैं ना, इन weekly markets से बहुत दूर दूर से भी लोग आते हैं चीज़े लेने के लिए, नौर्मिल लेखों के फ्रेंट्स की बहुत जगों पे क्या होता है, कि घरों के पास तो दुकाने होती हैं किराने के, बट उन किराने की दुकानों पे, समान रहना मिलता है, वो देखेंगे shops in the neighborhood, तो क्या करेंगे, कि वो हकते में एक बार वाले market में जाके, चीज़ों को लेना को प्रफर करेंगे, क्योंकि महाँ पे उनको चीज़े थोड़ी सस्ती मिल जाएंगे, यहाँ पे एक example दे रख्या भाई, समीर है यहाँ पे एक इंसान, he is a seller of cloths, समीर एक small trader है एक weekly market में, भाई, वो कपड़े खरीदता है बड़े traders है टाउन में, और उनको च्छे अलग-अलग markets में बेचता है, जो उसके साथ जो दूसरे cloth seller से वे ग्रूप में चलेंगे, उन्होंने विनी वैन हायर कर रखी इसके लिए, उसके customers जहाँ पे वो बेचता है weekly market में, वहाँ से भी आते हैं, उसके पास के जो गाउं है वहाँ से भी आते हैं, दिवाली पोंगल के टाइम पे इसकी sale बहुत जादा हो जाती है, तो यह जो समीर आदमी है ना, यह बड़े traders से सामान को खरीदेगा और फिर जाकी नीचे के लेवल में बेचेगा, यह जो बड़े traders से सामान खरीदता है ना, वो bulk में खरीदता है, चुकि बड़े traders, retail customers को, तो एक मीटर कपड़ा या दो कपड़ा मीटर नहीं बेचते हैं, वो जो बड़े traders होते हैं, bulk में quantities को बेचते हैं, अब shops इना नेबर रूट की बात कर लो, तो आपने देखा weekly markets variety of goods को उफर करते हैं, लेकिन हम चीज़ों को बाकी markets से भी खतिते हैं, जैसे for example, आप दूद की बात कर लो, milk की बात कर लो, milk एक ऐसा product है, जो कि भाई एक limits ज्यादा कर आप घर में रखोगें, खराब हो जाएगा, तो आप daily के वैसे पर milk लाना प्रफर करते हो, और आप घर के पास आसपास देखोगे, जैसे की बहुत सी ऐसे चीज़ होती है, सबजियां होती है, किराने की चीज़े हो गई, दोस्तों, आटा चावल, सब कुछ आपकी जो काम की चीज़े, वो आसपास की जो दुकाने हैं, वहाँ पर मिलता है, चाहे वो groceries हो, चाहे वो किताबे हो, चाहे वो घर के सामान हो, चाहे वो eatables हो, चाहे वो दवाईयां हो, ओके, ये सब चीज़ें आपको घर के पास मिल जाती है, अब ये जो दुकाने होती हैं, ये permanent shops होती है, कुछ road style stores हो सकते हैं, जैसे की ready वाला होता है, fruit बेचने वाला होता है, आप देखते हो कि घर के अगल में एक ठेले पे वेजटेबल लगा के ये वेजटेबल सौकर स्वेशने आते हैं, तो इस तरीके से आपको दुकाने मिलेगी, तो ये जो नेबर रूड में आपकी दुकाने होती हैं ना, यहाँ पे आपको सामान weekly markets जितना सस्ता नहीं मिलेगा, लेकिन ये बहुत convenient है, चुकि अगर कोई weekly market आपके घर के पास नहीं है, और daily के basis पे मान लिए किसी सामान की एकदम सरुत पड़ गई, तो आप तुरंद निकलके इन दुकानों से जाके सामान ले सकते हो, वैसे दो अधार को समझाने जिरूत नहीं सबको पता ही है, तो सुजाता कविता को उनके घर से भेजा गया groceries लाने के लिए पास की दुकान से, ये पास की दुकानों के घर के पास नहीं हैं, जो दुकान की जो लेडी हैं, वो उनकी मम्मीओं को जानती हैं, दुकान पर काफी भीड हैं, जब वो वहाँ पर पहुँचीं, तो दुकान वाली जो owner है, उसकी दो helpers भी हैं, तो जब ये दोनों अड़के सुजाता और कविता दुकान पर पहुँचीं, तो सुजाता को जो उसकी मम्मी ने लिश्टी थी, समान लेने के लिए वो लिश्ट उसके दुकान के owner को दे दी, दुकान के owner ने अपनी helpers ने का कि भाया ये समान बाढ़ दो, इतनी देर में कविता दूसरा समान दिखने लगी अगर कुछ जरूवत हो, तो यहां पर बहुत अलग अलग तरीके के समान उसको दिखा, उसको भीया अलग अलग तरीके के detergent, cakes लिए, इनने ठीके, उस साबों साफ करने वाला जो ठीके होती है न, वो रेन के आती है, सरफेक्सल के आती है, वो सब दिखा, फिर टूस्पेर्स भी अलग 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 तरीके के अलग अलग ब्रांड सी चीजे लगी थी, देखने में काफ़े अच्छी लगती हो, मन भी करीदता है खरीदने के, और वो नोटबुक उसने इस दुकान के ओनर को दी, उस दुकान के ओनर ने नोटबुक में पूरा हिसाब लिखा, कि भाई ये जो समान था है, कितने रुपए का हो, तीन अता रुपए का, और उस दुकान की ओनर लेडी के पास भी एक रजिस्टर है, उस रिजिस्टर ने भी उसने उस समान की एंट्री की, क्योंकि जब महीना खतम होगा, तो ये अपने रिजिस्टर से चेक करेगी ये लेडी, जो दुकान की ओनर है कि भाई, इसने कितने रुपए का उधार दिया था, और जिन घरो ने समान मगाया था ना, वो अपनी नेट्बुक से देखेंगे, और जितना समान का टोटल अमाउंट होगा, वो महीने को शुरुवात में दे दिया जाएगा, तो इस तरीके से चीज़ा चलती है नॉर्मल केसे में, जब आपके घर के पास अगर कोई दुकान हो, दुकान वाले साथ अच्छी मनते हो, तो उधार वगरा भी चलने लगता है, अगर आप टाइम पर पैसे देने वाले इंसान हो तो, तो यहाँ पर एक इस तरीके का आपको सलर समझ में आया, आप वीकली मार्केट में यह नहीं हो सब्सक्राइब, वीकली मार्केट में जाो, और वीकली मार्केट में जाके आप बोलोकि Yum 2 mark में जब आप आओगे तो कमे इस खरीदयों समान का पैसा दे दूँगा, तो वीकली मार्केट वाला आपको समान नहीं देगा, वहाँ डेली-डेली का हिसाब होता है, चीजें बिखती है खते हैं इसकी देश जो हमारे घर के पाद दुकान है कुछ पर्मानेंट दुकान है हुन्होंने दुकान खड़ी कर रखे होगी वहीं पर रहते होगे वहीं पर अमना धंगा करते होगे कुछ लोग हैं जो roadside होते हैं मतलब सब्जी वाली रेड़ी कभी-कभी आपके कलोनी में आई और कभी-कभी आपकी कलोनी में नहीं आई तो इस तरीके एक चुझे दिखती है तो यह एक experience हो गया अब कवीता सुझाता का एक एक और experience देखते है कवीता सुझाता एक five-floor की shopping mall में गए shopping mall आज की date में बहुत common site हो गया ठीक है वहाँ पर जब अंदर गुसे है तो नहीं देखा बाई सब कुछ ग्लास का चंचमाता हुआ है कितनी सफाई है कितनी अलग-अलग तरीके की shops है ब्रैंडड शॉप से लिवाइस की शोरूम दिख रहे हैं आपको ठीक है शॉपर से स्ट को देख रहे हैं तो उस समान का जो दाम है वह बहुत जादा है कि मान लिजिए सुजाता ने कोई टी-शिट देखी और उस टी-शिट पर जब उसने वहाँ पर दाम देखा तो तीन अजार रुपए था तीन अजार से कमकी तो उनको कोई चीज मेली नहीं रही है वही टी- जो आपके ब्रैंड्स होते हैं के कपड़े weekly market मिखेंगे यह तो नहीं बोला जाएक लेकिन फिल भी weekly market में आपको reasonable कपड़े reasonable download में मिल जाते हैं लेकिन branded malls में अगर आप इन ब्रैंड्स को जा के खरीद होगे तो अकसर कर बहुत महेंगी मिलती है आचकल तो online shopping का जमाना है online भी चीज़ें सस्ती मिलने लगी है बट mall में अपसर का चीज़ा बहुत होता सस्ती नहीं मिलेगी तो ये भी एक तरीके का market और ये जो shopping complex, shopping malls है ये weekly markets से किस तरीके से लागा देखे भाई, अब तक हमने weekly markets को देखा, जहाँ पर में एक बार जाके चीज़ें सस्ते मिलानी है अपने घर के बगल में जो market है, दुकाने हैं ready वाले हैं, चोटी-चोटी footpath पर जो लोग बैठते हैं, इनको देखा आज कल की date में जो shopping का trend आ गया, वो shopping complexes में आ गया urban areas में भाई, बड़े-बड़े mall खुल गए हैं, अगर आप कभी noida side गए हो, दिल्ली side गए हो, तो आप देखो कि center stage mall, उसके just सामने बेट इंडिया palace, भाई या बड़े-बड़े mall हैं यहाँ पर बड़े-बड़े air conditions building हैं, बड़े-बड़े floor से इनके दर दुकाने लोगों ने किराय पर रखी हैं, और उस किराय में अपना दंदा चला रहे हैं, अब यह जो mall owner से यह क्या करते हैं, यह भाई कि अपनी जो दुकाने होते हैं, वो अलग-अलग brands को उधार पे देते हैं, तो जैसे shopper stop पूरा का पूरा एक बहुत बड़ा section ले रखा है, किसी एक mall में, अब वो shopper stop वाला, इस mall के owner को किराया देगा, फिर वहाँ पर यार देखें, वो एक commercial building है, तो commercial building में विजली का बिल भी जादा आता है, किराया भी उसका जादा होता है, उसके जो पूरे setup को बनाने में, उनका अच्छा खासा पैसा खतम हो रहा है, तो जब उस अच्छे खासे पैसे को खतम हो रहा है, तो obviously बात है, जो वो चीजे बेचेंगे, वो भी obviously बात है महंगी होगी, और malls में देखोगे, तो चाहे वो branded चीज हो, चाहे वो non-branded चीज हो, दोनों तरीके एक चीजे महंच में आपको regular weekly market से महंगी ही मिलेंगी, प्लस, यह जो markets होते हैं अपना, यह अपना खुप सार advertisement भी करते हैं, तो advertisement के चलते भी इनके जो comfort होते हैं, थोड़े महंगे हो जाते हैं, ठीक है, फिर the companies producing these products, sell them through shops in large urban markets and at times through special showrooms, as compared to non-branded goods, fewer people can afford to buy these branded goods, खासका जो branded कपड़े होते हैं, वो branded कपड़े खरीदने, बहुत मुश्किल हो जाते हैं, नॉर्मल लोगों के लिए, नॉर्मल लोगों का क्या है, यह weekly market में के 200 रुपे, 300 रुपे के अच्छी टीशेट खरीद ली, ठीक है, में लोग क्या करता था कि पहले रैंगलर की भई, तीन टीशेटें आती थी, 600 रुपे में, मैं तो बहुत खरीदता था इनको, इस तरीके चीज़ें खरीद ली, चुकि सस्ती पड़ी, लेकिन अब एक टीशेट अगर 1000 रुपे की होगी, तो एक आदमी सोचेगा, अगर व समान खरीदते हैं, आपका shopping complex देखा, weekly market देखा, और आपका neighborhood का market देखा, इसकी जिसे कुछ और छोटे मोटे बड़े markets होते हैं, जिसे विशाल मगा मार्ट हो गया, विग बजार हो गया, डी मार्ट हो गया, अलग अलग चीज़ें हैं, वो आप समझी सकते हैं, आपके, कह स सकते हैं कि vicinity में आपने देखी होगी, अब देखे, आपको क्या लगता है कि यह जो shop owners इंद दुकानों में अपना समान बेच रहे हैं, कहां से बेच रहे हैं, अब समान है किराने का, यह कहां बनता है, या obvious की बात है, factories में बनता है, अगर खाने पीने की चीज़ों तो forms, vegetables forms में grow होंगे, ठीक है, अब जब कोई चीज factory में बनी, या farm में grow ही, तो क्या आप factory और form में खरीद होगे, माल लिज़े आप किसी factory owner के पास जाते हो, अब माल लिज़े यह जो factory वाला है, वो bag बनाता है, leather bags बनाता है, अब अगर कोई एक individual lady जा कि इस factory owner से घाए, बही मुझे trader भाई, अब lot में bag को खरीदेगा, 500 bag, 1500 bag, 81 खरीदेगा, वो trader एक छोटे trader को देगा, उन bags को और वो छोटे trader जाके, अलग-अलग markets में बैंक को directly बेचेंगे, तो इस तरीकी से chain मनती, हम जो retail customers हैं, जो end में सामान को खरीदते हैं, यानि 1 kg प्याज खरीद गया, 2 kg चीनी खर खरीद लिया, ठीक है, अब हम जैसे लोग जाके 10 leather bag थे ना खरीदेंगे, एक bag खरीदेंगे, तो उस एक bag को खरीदने के लिए हम छोटे से market में जाते हैं, तो हम बन जाते हैं, क्या हम बन जाते हैं, रिटेलर, उसी तरीकी से जो बड़ी factories होती हैं, बड़े farms होते हैं, ये farms भाई, ये नहीं चाहते हैं कि कोई एक retailer आके उनसे खरीदे, या कोई small quantities में खरीदने वाला आदमी उनसे खरीदे, यानि एक kilo vegetable, कोई farm owner आपको नहीं बेचेगा, एक plastic mug, कोई mug की factory बनाने वाला owner आपको नहीं बेचेगा, वो bulk में उन चीज़ों को बेचेगा, इसलिए जो लोग बना रहे हैं, जिनको आप producers बोलते हो, और जो लोग finally consume कर रहे हैं, जिसको आप retailers बोलोगे, उनके बीच में कुछ middlemen होते हैं, कुछ दलाल होते हैं, जिनको बोले जाता है traders, और ये traders चीज़ें सस्ती खरीदते हैं, महंगी बेचते हैं, और उसमें अपना profit कमाते हैं, वो 25-100 kg of vegetables करीदेगा, और जाके फिर market में बेचेगा, कोई बहुत बड़ा trader है, तो वो 1000 kg of vegetables करीदे, 1000 kg आलू खरीद ले, 1000 kg आलू को फिर वो 50-50 kg करके छोटे traders को बेचे, और फिर in those terms वो छोटे trader जाके market में चीज़ों को बेचेंगे, तो एक रंबी chain मन जाती है, market में, औ और इस chain के थूँ एक समान जहां से produce हो रहा है, और वही समान जहां बिकेगा, इस chain के थूँ वो पहुंचता है, the trader who finally sells this to the consumer is a retailer, ओके, अच्छा, एक चीज़ और फेंट से, retailer हो सकता बीचे में थोड़ा बोलने में गलती करती हूँ, जो last trader इस चीज़ को बेचेगा, उसको बोलेगा, the trader who finally sells this to consumer, हम जब चीज़ खरीद रहें तो हम consumer हुए, और हम जिससे खरीद रहें हो रेटेलर हुआ, मतलब इस chain में जो आखरी बेचने वाला है, वो रेटेलर हुआ, जैसे कि for example, आप एक agriculture product marketing, बदी APMC की जो मंडियां होती है, उस मंडी में गए, ठीक है, तो मा market यह न हूँ, चावल का होगा, एक market आपका मummसालों का होगा, एक market आपका vegetable का होगा, एक market आपका fruit का होगा, तो इस तरीके कि वहाँ पर बहुस सारे किलो आगुर उबेग अब वो फान 600 किलो आलू या तो उस किसान के पास पैसा होगा तो वो वेन लेके इस मंडी में बेचने आएगा नहीं तो कि दूसरा मिडल में उस आलू जिसने प्रेडूस किये किसान से उसको आलू खरीदेगा वैन में पैक करेगा और इस APMC मंडी में आलू बेखेंगे तो उसके पास जो 600 किलो जो आलू बने वो 600 किलो का एक लॉट है अब वो लॉट और फिर और भी बहुत साला लोग आलू बेचने आये होंगे वाशी की APMC मंडी में तो आलू एक घटा होगा फिर अलग-अलग जगाओं पर वो आलू बेखना शुरू के लिए उस लुकाली इसखें के आलू आलू बेखेंगे तो नारेटर जो जो लास्ट है लास्ट इन चेंज होगा उसको आप बोलोगे रेटेलर तो फाइनली कंजूमर इस रेटेलर बीकली मार्क्ट का भी हो सकता है। एक शॉपिंग कॉंपलेक्स में आपके नेवरेवोड में नहीं हो सकता है। तो यह होता है डेले अगर पहले गलती सेस्लिप उस रिपोफ तंग में हो गया है तो पूरा आपको चीज़ है। यहाँ पर फेले goods आएंगे, फिर दूसरे traders को होंगे, फिर वो traders जाके दूसरे traders को बेचेंगे, और finally एक रिटेलर होगा जो finally जाके goods को consumer के पास बेचेंगा, तो बहुत सारे retailers अलग-अलग उड़ जाते हैं, तो इक कुरी chain बन जाती है, जब हम कोई चीज वो करीबते हैं न, तो हमको पता नहीं होता है कि कितनी लंबी chain of markets होती है जिसके तुरू travel करके ये goods हम तक पहुंचे होते हैं अब यहाँ पे अफताब की कहानी है आप इस कहानी को भी एक बार देख लेते हैं अफताब the wholesaler in the city अफताब एक wholesale trader है जो bulk में purchase करता है तो उसका business लगबग दो बज़े शुरू होता है market में जब vegetables market पहुंचते हैं APMC मंडी में सुबह दो बज़े vegetables पहुंच जाते हैं ये vegetables दूर दूर से आ रहे होते हैं दूर दूर के गाओं या पास में कोई गाओं है वहाँ पे आते हैं ये vegetables हैं वो trucks में या बड़ी बड़ी गाड़ियों में आएंगे और वहाँ पे फिर vegetable का auction शुरू होगा और उस auction में अफ्ताब participate करता है और इस auction में वो vegetables खरीदेगा माली जो इसने 5 कुंटल कॉली फ्लावर खरीदा 10 किलो प्याज खरीदा अब 5 कुंटल वो भी हो 10 कुंटल प्याज इसने खरीद रखा है एक कुंटल 100 किलो का है तो 1000 किलो प्याज खरीद रखा और 500 किलो इसने प्ली फ्लावर खरीद रखा तो obvious ही बात है अब ये इनको छोटे-छोटे hawkers और shopkeepers को बेचेगा ठीक है तो यहां से ये जो चीज है ये hawkers और shopkeepers को बेचना शूरू करेगा और ये hawkers और shopkeepers इसी APMC मंडी में सुब़े 6 वजे के लग बात है चुकि ये hawkers और shopkeepers इस APMD मंडी से समान खरीदेंगे सुब़े और फिर ये लेके निकलेंगे इसको बेचने के लिए अपनी अपनी colonies को तो इस APMC के market में भी बहुत सारे अलग-अलग level है पहले एक पुरा bulk विक्रेता होगा जो कि auction में participate करकी चीजें खरीदेगा और फिर वो छोटे-छोटे विक्रेताओं को बेचेगा और इसमें काफी politics होती है दोस्तों मतलब कुछ ऐसे बड़े यहां पे auctioneers होते हैं विक्रेता होते हैं जिन्होंने इस market को capture कर रख रहा है तो जल्दी दूसरे को आने भी लिए देते हैं अपनी जगहों पे हर जगा पे politics होती हैं यहां पे भी उतनी होती है तो देकि यह markets हर जगा दिख रहे हैं हमने अलग-अलग तरीके की markets देखे जहां पे अलग-अलग variety के goods or services बिखते हैं ठीक हैं यह markets किसी special locality में काम करते हैं किसी particular manner of time पे काम कर सकते हैं जरूरी नहीं है friends यहां पे एक और concept आ गया कि हर बार आपको cheese खरीदने के लिए किसी एक market में जाना पड़े कभी-कभी क्या होता है कि आप phone पे order place कर देते हैं इंटरनेट पे order place कर तो चीज़ें आपके घर पे आ जाती है बिख बास्केट बिख बास्केट अपनी app चला रहा है बिख बास्केट की app पे जाईए अपनी कार्ट में चीज़ें डाली है अब एक बास्केट आपके घर पे चीज़ें deliver कर जाएगा तो इस तरीकी चीज़ें होती है आज कर आपने देखा होगा बहुत सारी apps खुल गही हैं उस apps में आप जाईए आप लिखे कि मुझे complete blood count का टेस्ट कराना है एक आदमी उस app का आपके घर पे आएगा आपका blood sample लेगा उस blood sample को वो laboratory में लेके जाएगा laboratory में आपका blood का test होगा जब blood की report आएगी वो internet पे upload कर दी जाएगी और आपको username पासवर्ट करके कहा जाएगा कि आप login करके अपनी blood report आप समझ रहे ना कि चीज़ें कितनी ज़्यादा technical हो गई है हर चीज़ को खरीदने के लिए हर service को लेने के लिए आपको कहीं जाना पड़े ये ज़रूरी नहीं आगे बढ़ते हैं अब तक तो जो हमने market देखे जो सीधे सीधे हमको नजर आ रहे हैं कुछ ऐसे markets होते हैं जिनके बारे में हम ज़्यादा aware ना हो ठीक है जैसे कि आप market से सबजीयां खरीद रहो जाके आप लूटा मांटर पर आज ये सब चीज़ें खरीद रहो उस सबजीयों को उगाया किसने किसान ने उगाया उस सबजीयों को उगाने में किसान ने बहुत सारे inputs लगाए हो गया वो inputs होते हैं आपके fertilizer हो गया pesticides हो गया इंसेक्टिसाइड हो गया ये normal case में आपको pesticides insecticides की जरूत पड़ती है नहीं होती पड़ फिर भी ये fertilizer pesticides, insecticides भी बिखते हैं हलाकि इन दुकानों पे normal लोग जल्दी जाते हैं until and unless आपके घर में कोई garden हो और आप खुद खेतीवाड़ी करने में इंट्रेस्टेड हो आगवा आगवा उगाने में इंट्रेस्टेड हो तो भले आप जाओ गया final product लेकिन उस car में बहुत engine लगा है gear लगा है, petrol tank, axle wheel लगा हुआ ये अलग-अलग company के हो सकते हैं तो इन अलग-अलग company car को finally बनाने वाले ने हो सकता है इन products को अलग-अलग company से खरीदा हो तो वो भी एक market है बट ऐसा market हो जो हमको दिखता नहीं है बट वो है credit card के इस्तमाज से आज की rate में लोग online purchases करते हैं credit card ही क्यों है भारत पे, paytm, atl पे जाने कितने तरीके के तो payment mechanism आ गया है घर बैटे-बैटे आप online pay करते है तो markets and equalities की बात करते हैं हमने shop owners जो थे weekly market में उनको देखा जो shopping complex में थे उनको देखा भाई बिल्कुल अलग-अलग थे shopping complex व weekly market के जो shop owners से अलग है shopping complex थोड़े जादा standard हो जाएंगे weekly market थोड़े कम standard है एक weekly market वाला जो trader है भाई उसके बास कम money है वो कम money पे काम करता है लेकिन जो mall में shop owner के बैठा उसके बास ठीक ठाक पैसा होगा spend करने के लिए दोनों की कमाई भी अलग-अलग होती है weekly market में जो trader हो सकता हो कम profit कमाता हो और ऑबिस की बात है shopping mall में अगर कोई दुकान लेके बैठा अगर तो उसकी दुकान चल रही है तो भाई वो ज़्यादा कमाता होगा फिर एक और खास बात है ये weekly market में जो चीज़े बिक रही है उसको ज़्यादा लोग खरी सकते है shopping complex में जो बिक रहा है उसको हर कोई नहीं खरीद पाएगा उसको एक minimum standard के लोग ही खरीद पाएगे तो ये तरीके से चीज़े काम करती है और मैंने आपको बताएगी shopping complex में चाहे branded चीज बिक रही हो चाहे unbranded चीज बिक रही हो वो महेंगी क्यों होती है branded चीज है तो जो brand है उसने अपनी brand की marketing करने में बहुत पैसा कतम किया है तो अव्यसी बात है वो brand अपनी marketing के पैसे भी अपनी cost में जोड़ेगा फिर वही branded showroom जब एक branded कोई कपड़े वाला होगा मानली जब वो showroom लेगा मौल में तो showroom पे काफी साला पैसा खतम करेगा फिर वहाँ पे चीज़ों को बेचेगा तो अव्यसी बात उन चीज़ों का दाम बढ़ जाएगा कुछ-कुछ ऐसा unbranded चीज़ों के लिए भी होता है shopping mall में च्योंकि shopping mall में आपको दुकान खोलने में business center करने में पैसा तो ज़्यादा लगेगा आप जब पैसा ज़्यादा लेगेगा तो आपकी initial cost बढ़ेगी initial cost बढ़ेगी तो आपको goods की final cost को बढ़ाना पड़ेगा अपना एक minimum amount of margin लखने लेगे देखी shopping malls कुछ इस तरीके से दिखते है जब कमाने लाइक हो जाते हैं हम लोग जाके यहाँ से खरीदते हैं तो इससे क्या होता है कि भी यह production ज़्यादा करो जब चीज भी करी चीज की demand उस प्रोड़क्शन ज़्यादा करो जब production ज़्यादा होगी तो भाई ज़्यादा लोगों को opportunities मिलेगी आन करने के लिए job opportunities ज़्यादा पैदा होगी एक shirt की story से यह जो opportunities पैदा होती है demand के बढ़ने से वो कैसे equal होंगी या equal नहीं होंगी वो हम अगले chapter में देखेंगे एक shirt के example के साथ यहाँ पर दे रख रहा है एक और sustainable development goal बता रहा है जिसको आप बोतो responsible consumption and production अच्छा sustainable development गैंट को लागू कौन करता है इसने इसको आप कह सकते हो कि force ही किया है तो यह है United Nations Development Program पहले Millennium Development Goals थे अब sustainable development goals है तो यहाँ पर weekly market के बारे में देखा mall के बारे में देखा wholesale के बारे में देखा और chain of markets के बारे में देखा एक brief information दी फ्रेंट यह थलका फुलका आइडिया आपको लग गया हो competitive exams की त्यारी के लिए बस एक बार सुन लीजे समझ लीजे बस उतना इनाफ है कहीं पर कोड करने को आ जागा तो कोड कर जेगा आपकी understanding में काएगा तो thank you for watching friends वीडियो को लाइक दूरू कर दिजेगा और बेना चैनल को subscribe किये मत जाईएगा